नमस्कार, मैं हूं मनविंदर। M B N network पे आप सभी लोगों का बहुत स्वागत है। जिस पार्टी की प्रमुख कर्ता धर्ता एक महिला हो, बल्कि मैं कहूँगी एक नहीं दो दो महिलाओं हो, वहाँ महिलाओं के साथ इतना गिरा हुआ व्यवहार हो तो आप समझ सकते हैं कि वहाँ महिलाओं की रिस्पेक्ट क्या होगी। आज इसी पे बात करते हैं कि कौन है ये दो महिलाएं, कौन सी है ये पार्टी और किनकी छत्र छाया में अपनी ही पार्टी की महिलाओं के साथ इतना गिरा हुआ व्यवहार हो रहा है कि सुन करके रूह कांप जाए। इस पर भी बात होगी कि इनके परिवार के शहजादे किस तरीके की हरकतें करते रहे हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मेरा वही आग्रह है आपसे, वही निवेदन है, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपनी टिप्पणी, अपना कमेंट अवश्य आप ड्रॉप कीजिए, क्योंकि आपके कमेंट्स आ, मेरे लिए बहुत ही अहमियत वाले हैं। तो बात हो रही है कौन सी पार्टी, तो मैं आपको बता दूं कि ये पार्टी है कांग्रेस, और वो जो दो महिलाएं हैं जिनका मैंने जिक्र किया वो है श्रीमती sonia gandhi एंड उनकी पुत्री priyanka vadra. ये दो महिलाएं हैं जिनकी कांग्रेस में अच्छी खासी चलती है, यानी कि दो सुप्रीम महिलाएं हैं कांग्रेस में, लेकिन इनके यहाँ महिलाओं की इज्जत बिल्कुल ज़ीरो है। और नेताओं की बात करें तो नेताओं की बात छोड़िए, आप पहले इनके शहजादे की बात सुनिए। आपको याद होगा rahul gandhi ने सत्रहवीं लोकसभा में क्या किया था? सदन में महिलाओं को फ्लाइंग किस फ्लोट की थी। और अब तो rahul gandhi नेता प्रतिपक्ष बन चुके हैं। इस बार या तो सुधरे हुए दिखाई देंगे, जिसकी उम्मीद एटलीस्ट मुझे कम है, या फिर वही हरकतें दोहराएंगे। और अब ये अखबार की मैं आपको कटिंग दिखाती हूँ, इसको आप देखिए, आप समझ जाएंगे कि मैं क्या बात करना चाह रही हूँ। ये देखिए, ये सत्रह तारीख का अखबार है और इसमें जूते मारकर इसे बाहर निकालो, ये अलका लांबा कह रही हैं, और जिसे कह रही हैं उन्होंने क्या जवाब दिया कि पिता की बेटी है तो मार के दिखाओ जूते। अब अगली बात जो है वो मैं आपको बताती हूँ कि क्या है, क्यों हुआ, कैसे हुआ। तो दोस्तों, कांग्रेस की पूर्व अध्यक्ष sonia gandhi और महासचिव priyanka_gandhi vadra के रहते हुए भी अगर पार्टी में महिलाओं के लिए कोई सम्मान नहीं है और कोई रिस्पेक्ट नहीं है उनकी, तो आप ये बताइए कि ये पार्टी इतने बड़े-बड़े दावे करती है महिलाओं की रिस्पेक्ट की, और मणिपुर में जब कुछ हो जाता है तो बड़े-बड़े स्यापे करती हैं ये, लेकिन अपनी पार्टी में क्या हो रहा है महिलाओं के साथ, कितना अपमान हो रहा है, कहिए कि कोई भी अपमान करने का मौका नहीं चूकते हैं इनके नेता, इनकी महिलाएं। और महिलाओं के प्रति जो इनकी घटिया सोच है, कांग्रेसी महिला विरोधी मानसिकता की एक झलक आप सोनिया rahul gandhi की बहुत ही करीबी नेता अलका लांबा के बिहेवियर से देख सकते हैं कि महिला कांग्रेस की अध्यक्षा अलका लांबा ने मंगलवार को यानी कि सोलह जुलाई को भोपाल में महिला कांग्रेस कमेटी की एक बैठक की। बैठक में पार्टी नेता मधु शर्मा ने जब ये पूछा कि उन्होंने पिछले चालीस वर्षों से कई प्रोफाइल्स में काम किया, फिर महासचिवों की सूची से उनका नाम क्यों गायब है, इस पर वहां हंगामा हो गया। और भड़कते हुए अलका लांबा ने कहा कि इन्हें जूते मार के बाहर निकालिए। आपको यकीन नहीं हो रहा होगा ना कि अलका लांबा इस तरीके की भाषा का इस्तेमाल कर सकती हैं। तो आप ये देखिए इन, इनकी जो कार्यकर्ता है वो क्या कह रही है।
करने की बात की उन्होंने। हमने कहा कि भाई महासचिवों के लिस्ट में नाम क्यों नहीं है, हम लोगों की नियुक्तियां फर्जी हैं क्या? इतने सीनियर हम लोग चालीस साल से राजनीति में, पूर्व जिला पंचायत अध्यक्ष हैं, पूर्व जिला पंचायत सदस्य हैं, पूर्व सांसद हैं, सहकारिता से जुड़े हुए हैं, अपेक्स बैंक की पूर्व मेंबर हूं, भूमि विकास बैंक प्रदेश की पूर्व मेंबर हूं, लगातार लगा है अभी विधानसभा लोकसभा में सब काम करने वाले लोग हैं। सीधी सिंगरौली जिले की लोकसभा की मैं प्रभारी हूँ। तो ये ये किस हैसियत से बुलाया गया है? आप दिल्ली बुला रहे हो, आप ग्वालियर बुला रहे हो, आप प्रदेश में जहां भी आंदोलन है, जिले में है, सब उस पद के अनुरूप हम लोग काम कर रहे हैं और यहाँ बोले कि अनुमोदन नहीं हुआ है। हम कि ये किसकी गलती है? ये फर्जी यहाँ से लिस्ट होती है कि आप अनुमोदित नहीं किए। आप क्या कर रही हैं, इतने बैठी हुई हैं, आपको भी तो साल भर हो गया है, कैसे नहीं अप्रूवल हुआ है? ये किसकी गलती है? हमारी गलती तो नहीं है। प्रदेश महासचिव की हैसियत से हमको यहाँ बुलाया गया तब ना हम यहाँ पे आए हुए हैं, और अभी नहीं दो सालों से बुलाया जा रहा है, तो क्यों ना पूछे, बताइए क्या गलती किया है? पढ़ी लिखी महिला हूँ मैं, एम ए हूँ अर्थशास्त्र से, बी एड हूँ, एल एल बी हूँ, एडवोकेट हूँ, वकालत करती हूँ सिंगरौली में।
उन्होंने कहा कि हम जूता मारेंगे, बाहर निकलिए। हम क्या आपका छाती में दम है तो मारिए मुझे जूता, इसी वक्त मारिए। बोले तुमको कांग्रेस पार्टी से निकाला जाता, हम क्या आपके बाप की कांग्रेस पार्टी हो तो निकाल दीजिए, मैं rahulgandhi से बताऊंगी। उन्होंने कहा।
तो जूते मारने की नौबत आ रही है अपनी ही पार्टी में। आपने देखा कि ये क्या कह रही हैं। अलका लांबा ने जब इन्हें कहा कि निकालिए इन्हें बाहर, पार्टी से भी बाहर निकालिए, तो ऑब्वियसली जो वर्कर इतने सालों से अपना बेस्ट दे रही है पार्टी को, उसका गुस्सा फूटेगा ना। और आपको याद होगा, मतलब ये कोई इनके यहाँ पहली बात नहीं है, पहली बार नहीं है और आखिरी बार भी नहीं है। आपको याद है रणदीप सुरजेवाला ने हेमा मालिनी पे क्या विवादित बयान दिया था? कांग्रेस प्रवक्ता, मतलब एक प्रोफाइल होता है और उसमें बात करने की कुछ तमीज़ रहती है, लेकिन इनके एक से एक जो नेता हैं ओछी हरकतें करते हैं, ओछी बातें करते हैं। अब रणदीप सिंह सुरजेवाला ने हरियाणा के कुरुक्षेत्र में एक सभा को संबोधित करते हुए मथुरा से बीजेपी की लोकसभा उम्मीदवार हेमा मालिनी पर एक विवादित बयान किया था। अब मैं आपको वो बयान भी सुना देती हूँ। वैसे तो बड़ी शर्म आती है, ऐसी घटिया बातें ये करते हैं, सुनने में भी अच्छा नहीं लगता है, लेकिन फिर भी आप देखेंगे तो आपको आइडिया लगेगा ना कि इनकी सोच क्या है और महिलाओं को ये कितनी रिस्पेक्ट करते हैं।
क्यों बनाते हैं? ताकि वो हमारी आवाज उठा सके, हमारी बात मनवाए, इसीलिए बनाते होंगे। कोई हेमा मालिनी तो है नहीं जो चाटने के लिए बनाते हो।
डिस्कस्टिंग। तो ये इनकी आ, मतलब महिलाओं के प्रति सोच है। और दूसरी बात ये कि इनके यहाँ तो महिलाएं भी महिलाओं की दुश्मन है। कांग्रेसी महिला विरोधी मानसिकता की एक झलक आपने देखा होगा, याद होगा आपको। और वो तो बहुत गालीबाज नेता हैं कांग्रेस की, जो राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं सुप्रिया श्रीनेत, एक सोशल मीडिया पर उन्होंने पोस्ट किया था। सोनिया और प्रियंका की बहुत करीबी हैं ये, और इन्होंने कंगना रनौत पर जब उन्हें टिकट दिया गया था मंडी से, तो बेहद आपत्तिजनक इन्होंने पोस्ट किया था फिल्म अभिनेत्री कंगना रनौत पर, क्योंकि अंदर से इनको लग रहा था कि वो सीट इनके हाथ से जाएगी और बीजेपी ने उन्हें मंडी से अपना उम्मीदवार बनाया था। और कंगना को मंडी से टिकट दिए जाने के बाद इंस्टाग्राम पर सुप्रिया श्रीनेत ने एक अपमानजनक पोस्ट किया। जब बहुत ज़्यादा उनकी लानत मलानत होती है तो उन्होंने उस पोस्ट को हटा दिया, लेकिन मैं बताती हूँ कि इन्होंने लिखा क्या था। उन्होंने एक, अब देखिए जो फिल्म इंडस्ट्री के लोग रहते हैं, हर प्रोफाइल में, हर ड्रेस में आ, उनके फोटोग्राफ्स रहते हैं। एक फ़ोटो उन्होंने लिया कंगना रनौत का और उसके साथ उन्होंने लिखा कि क्या भाव चल रहा है मंडी में, कोई बताएगा। इसके बाद priyanka vadra की बहुत ही करीबी हैं। अब जब इनकी किरकिरी हो गई तो इन्हें फिर अपना मतलब झेपते हुए इन्होंने अपना पोस्ट हटा दिया। बल्कि इन्होंने ये भी कहा कि मुझे तो पता ही नहीं कि ये किसने कर दिया है, जबकि ये कांग्रेस के सारे सोशल मीडिया को भी हैंडल करती हैं। उसके बाद इनका ये जो जवाब है, वाकई में ये बहुत मुझे मजाकिया लगा था, क्योंकि इनकी पोस्ट को, इनके इनके ट्विटर हैंडल को कौन छेड़खानी कर सकता है। इन्होंने लॉजिक दिया था कि किसी ने मेरा ट्विटर हैंडल हैक कर लिया और उससे ये पोस्ट किया है। अब इसका जवाब भी कंगना ने बहुत बढ़िया दिया। उन्होंने कहा कि रज्जों में एक वेश्या से लेकर के थलाईवी में एक क्रांतिकारी नेता तक, ये सब भूमिकाएं कंगना कर चुकी है ना, तो इसलिए उन्होंने इसका जिक्र किया। फिर उन्होंने कहा कि हमें अपनी बेटियों को पूर्वाग्रहों के बंधनों से मुक्त करना चाहिए, हमें उनके शरीर के अंगों के बारे में जिज्ञासा से ऊपर उठना चाहिए और सबसे ऊपर हमें यौन कर्मियों के चुनौतीपूर्ण जीवन और परिस्थितियों को किसी भी प्रकार से दुर्व्यवहार या अपमान के रूप में उपयोग करने से बचना चाहिए, क्योंकि हर महिला गरिमा की हकदार है। और you know Congress की असल मानसिकता का परिचय तो पार्टी के लीडर हरीश अहीर उन्होंने दिया। मतलब उन्होंने, I am sorry to से, सारी हदें पार कर दी। उन्होंने इसी पोस्ट के आगे मंडी की जगह उन्होंने कुछ और ही लिख दिया जो मैं आपके साथ शेयर नहीं कर सकती। अब मतलब एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, पूरा कहते हैं ना कि पूरा इनका इनका कुनबा ही इस तरीके का है जो महिलाओं की रिस्पेक्ट नहीं करता। कांग्रेस पार्टी का दिग्विजय सिंह ने महिला नेता को पागल औरत कहकर के अपमानित किया। आपको यकीन नहीं होगा लेकिन ये बिल्कुल सच है। और priyanka vadra और rahul gandhi के करीबी कांग्रेस नेता दिग्विजय सिंह ने महिला नेता को मतलब पागल औरत कहकर के उसको अपमानित किया और उनका वीडियो जो है सोशल मीडिया पे काफ़ी दिन तक वायरल रहा। सब सब ने देखा कि एक महिला को डांट डपट रहे हैं और उसको पागल कह करके संबोधित कर रहे हैं। तो मतलब ये सब चीज़ें पार्टी का प्रोफाइल बताती है ना, पार्टी की सोच बताती है कि इस पार्टी में किस तरीके के लोग हैं, महिलाओं की कितनी रिस्पेक्ट करते हैं। और ये जिसे ये पागल बता रहे हैं, ये डॉक्टर लीना शर्मा नाम की महिला है और कांग्रेस कार्यकर्ता हैं। देखिए, मतलब अपने साथ ही जो आ, इनकी साथी कार्यकर्ता होती है उन्हीं के साथ ये मिसबिहेव करते हैं। और ये घटना इक्कीस फरवरी की है, जब आ, ये दिग्विजय सिंह ग्वालियर के दौरे पे थे, चंबल में थे, वो उनसे मिलने आई थी, लेकिन उनको डांट डपट करके भगा दिया और उन्होंने कहा कि ये पागल महिला है, इसे बाहर निकालो। अब मैंने शुरुआत में ही बात की थी, कांग्रेस के जो इस समय नेता प्रतिपक्ष हैं, उस समय केवल सांसद थे। नौ अगस्त का दिन था दो हज़ार तेईस को लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा जारी थी। उस दौरान उन्होंने इतनी अभद्रता का परिचय दिया कि सदन में जो महिलाएं बैठी हुई थी उन्होंने बहुत ही शर्म महसूस की। राहुल ने अपनी इन हरकतों से महिलाओं का अपमान किया। अपना संबोधन पूरा करने के बाद वो जिस स्टाइल से वहाँ से रवाना होते हैं और जाते-जाते एक बड़ी हल्की छिछोरी हरकत करते हुए निकल जाते हैं, फ्लाइंग किस फ्लोट करते हैं महिलाओं की तरफ देख करके, जिस पर you know केंद्रीय मंत्री थी उस समय स्मृति ईरानी, उन्होंने उनको इस फ्लाइंग किस का बहुत अच्छा से जवाब दिया था और उन्होंने इस पे आपत्ति भी दर्ज की थी। और उन्होंने ये कहा था कि आज जो है आ, rahul gandhi ने जो किया है वो सच में एक अभद्र शख्स ही कर सकता है। अब वही बात आ गई कि इस बार तो वो अब नेता प्रतिपक्ष हैं, अब पता नहीं उनका आचरण इस बार कैसा देखने को मिलेगा। हालांकि उम्मीद कम है कि वो अच्छा बिहेव करें, अच्छा आचरण करें, क्योंकि अभी जो लास्ट विशेष सत्र था उसके दौरान जो उन्होंने आचरण किया था, हालांकि वहाँ महिलाएं नहीं थी, लेकिन एक कैरेक्टर होता है ना इंसान का। जिस समय नरेंद्र मोदी भाषण दे रहे थे उस समय उन्होंने क्या जेस्चर किया, मतलब थ्रू आउट अगर आप देखें तो आपको rahul gandhi का एक अलग किस्म का बिहेवियर देखने को मिला होगा। और किस तरीके से उन्होंने धार्मिक चित्रों का प्रदर्शन किया, उसके बाद किस तरीके से उन्होंने हूटिंग की जिस समय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपना भाषण दे रहे थे। खैर, ये बात मैं महिलाओं के सम्मान की कर रही थी, लेकिन जिस व्यक्ति को एटिकेट्स नहीं होते हैं ना, जिस व्यक्ति को ये नहीं पता होता कि उसे कहाँ क्या बिहेव करना है, तो वहाँ ये महिलाओं की जो घटनाएं हैं जो मैंने आपके साथ शेयर की हैं, ये उसी का नतीजा है। अच्छा, एक ताज़ा मामला है कर्नाटक का। कर्नाटक के कांग्रेस नेता अमरेगौड़ा पाटिल का है। उन्होंने एक रेप पीड़िता को लेकर के एक विवादित बयान दिया है। अमरेगौड़ा पाटिल से जब उनके एक सहयोगी संगनगौड़ा पाटिल के खिलाफ बलात्कार की शिकायत की गई तो उन्होंने पीड़ित परिवार को चुप रहने की हिदायत दी और क्या कहा, आप मतलब सुनकर भी हैरान हो जाएंगे। उन्होंने कहा कि एक अकेला आदमी रेप नहीं कर सकता, इसके लिए कम से कम दो से तीन लोग चाहिए। अब उनका ये जो वीडियो है सोशल मीडिया पे वायरल हो रहा है, लेकिन इस पे शहजाद पूनावाला ने अपनी बड़ी तीखी प्रतिक्रिया दी है, मैं वो भी आपको सुनवाती हूँ।
Senior leader Amregowda Patil, in a viral audio video, is making the most despicable comments about rape while speaking to the father-in-law of the rape survivor, somebody who's telling about the kind of pain his daughter-in-law has gone through because of the associate of Amregowda Patil, that how the associate raped her. Mister Amregowda Patil tells the father-in-law that can rape be done by a single person? It takes two, three people. And then he's shouting on the phone, telling the rape survivor, the victim, that can you clap with one hand? In a sense, he's not only victim shaming, that the victim herself is responsible.
तो आपने देखा कि इनका I mean culture क्या है कांग्रेस का। यहाँ महिलाओं की कोई रिस्पेक्ट नहीं होती और ज़्यादातर इनके अपनी जो कार्यकर्ता होती हैं उन्हीं के साथ इनके इस तरीके के बिहेव सामने आ जाते हैं जो आउटसाइडर होती हैं, मतलब जिनका पार्टी से कोई लेना देना नहीं होता। जो एक आम इनकी आ, महिलाएं रहती हैं जिनको कांग्रेस से कुछ उम्मीद होती है, वो जब अपनी शिकायत लेके जाती हैं तो आप समझिए कि उनका क्या हश्र होता होगा। एक मिनट के लिए आप ये सोचिए कि इन लोगों के हाथों में अगर सत्ता आ जाए तो फिर महिलाओं का क्या हश्र होगा। ये एक छोटी सी जो मैंने आपके साथ वीडियो शेयर की है, इसका मेरा मकसद यही था कि आपको एक आइडिया हो जाए कि कांग्रेस जो है महिलाओं की इतनी सी भी रिस्पेक्ट करना नहीं जानती।
और अपनी ही पार्टी में इनके ये जो मैंने दो तीन आपको बताई हैं घटनाएं, इनकी अपनी ही पार्टी की महिलाएं हैं जिनके साथ ये सब घटनाएं हुई हैं। और ये जो जूते मारने वाली घटना है, ये तो सच में बहुत शर्मनाक है। जूते मार के इसे बाहर निकालो, ये अलका लांबा कह रही हैं। और जिसको ये कह रही हैं उनसे काफ़ी तू तू मैं मैं के बाद वो ये इनको चैलेंज करती हैं कि पिता की बेटी हो तो जूते मार के दिखाओ। अब ये तो लड़ाई ऐसी हो गई ना जैसे गली मोहल्ले में कुछ फुअर टाइप की महिलाएं कभी-कभी ऐसा झगड़ा करती हैं। तो दोस्तों आ, मेरे कंटेंट आपको कैसे लग रहे हैं, पर्टिकुलरली ये वीडियो आपको कैसे लगी है, मुझे ज़रूर बताइएगा। आपके कमेंट का मुझे इंतज़ार रहेगा। अभी के लिए दोस्तों इतना ही। आप अपना और अपनों का बहुत सारा ख्याल रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। जय हिंद, जय भारत।